तो भाई लोग, सबसे पहले आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पर अपने Airtel Payments Bank account को ओपन किया हुआ है। उसके बाद मैं अपने Airtel Payments Bank account से जैसे ही यहाँ पर पैसे जो है ट्रांसफर करने जा रहा हूँ, आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पर क्यूआर कोड स्कैन किया, अमाउंट डाल के पे नाउ पे क्लिक किया, अपना एमपिन यहाँ पर डाल के ओके करता हूँ। आप लोग यहाँ पर ध्यान से देखिएगा तो मेरा जो पेमेंट है वो यहाँ पर फेल्ड हो जाएगा, मेरा पैसा यहाँ पर ट्रांसफर नहीं हो रहा है। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर लिख के आ चुका है paymentfailed, यहाँ पर लिखा हुआ upidisabled on this account, मतलब कि मेरे Airtel Payments Bank account पे मेरा यूपीआई का जो सर्विस है वो यहाँ पर डिसेबल हो चुका है। अभी मैं अपने Airtel Payments Bank account को यूज करके यूपीआई से कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं कर पाऊंगा। आप लोग देख सकते हो। तो अगर आपके साथ ऐसी कोई दिक्कत हो रही है, आप अपने Airtel Payments Bank account को यूज करके यूपीआई से ट्रांजैक्शन नहीं कर पा रहे हो, आपके Airtel Payments Bank account पे यूपीआई जो है डिसेबल है, तो उसके लिए आप एक काम करना, ये वीडियो पूरी देख लेना। इस वीडियो में मैं आपकी ये वाली जो प्रॉब्लम है इसको केवल एक मिनट में सॉल्व करके दिखाऊंगा। तो इसको सॉल्व करने के लिए आप एक काम करना, सबसे पहले जो है होम पेज पे चले आना। तो भाई लोग होम पेज पे आने के बाद आपको यहां पर क्लिक करना होगा। फिर आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, आप यहां से सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। फिर आपके सामने सेटिंग ओपन हो जाएगा, आपको यहां से पेमेंट सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। फिर आपके सामने पेमेंट सेटिंग ओपन हो जाएगी, आपको यहां से एक काम करना है, Airtel Payments Bank वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। फिर आपके सामने कई सारे ऑप्शन ओपन हो जाएंगे, यहां से आपको एक काम करना है, सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा भीम यूपीआई का, इसी को आपको इनेबल करना होगा। अगर आप में ये जो है डिसेबल होगा तो इसको आप यहां से इनेबल कर लेना। इनेबल करने के लिए आपको अपना एमपिन यहां पर डालना होगा, एमपिन डाल के इसको इनेबल कर लेना। इनेबल करने के लिए यस पे क्लिक कर देना। यस पे जैसे ही क्लिक करोगे आपके Airtel Payments Bank account पे आपकी यूपीआई की जो सर्विस है वो यहाँ पर इनेबल हो जाएगी सक्सेसफुली, आप लोग देख सकते हो। उसके बाद अब भाई लोग मैं आपको फिर से अपने Airtel Payments Bank account से ट्रांजैक्शन जो है करके दिखाता हूं कि अब जो है ट्रांजैक्शन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। आप लोग देख सकते हो मैं यहां पर आ चुका हूं, फिर से क्यूआर कोड स्कैन करता हूं, आप लोग देख सकते हो अमाउंट में पांच रुपए डाल के पे नाउ पे क्लिक करता हूं। उसके बाद अपना एमपिन डाल के यहां पर ओके करता हूं। आपके सामने है सब कुछ, ध्यान से देखिएगा यहां पर पेमेंट होता है कि नहीं होता है। आप लोग देख सकते हो पेमेंट यहां पर सक्सेसफुल हो चुका है हमारे Airtel Payments Bank account से। जैसा कि आप लोग देख सकते हो हमने ये वाली जो प्रॉब्लम है वो केवल एक मिनट के अंदर सॉल्व कर ली है। तो अगर आपको ऐसी कोई दिक्कत आ रही है आपके Airtel Payments Bank account में आपकी यूपीआई की जो सर्विस है डिसेबल है, तो ऐसे करके आप उसको इनेबल करके ट्रांजैक्शन कर पाओगे। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, ऐसे और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। साथ में अगर आप अर्निंग करना चाहते हो, पैसे कमाना चाहते हो, तो आओ यार हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो यार, क्योंकि मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे कई सारे अर्निंग के कैशबैक ऑफर जो है देता रहता हूं। जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।